हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू माई चैनल इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट दा लेटस अपडेट थूदा डिट्रेप्लेश्वी दिल्ली सुबोडिनेट सर्वी सेलेक्शन बोर्ड की तरफ से आपका यहां पर रिजल्ट हो गया है डिकलेर स्टैनो ग्रैड स् उफिशल वेबसाइट पर जाओगे तो आपको यह देखने को मिलेगा अधर्वाइस मैं आपको ओफिशल यहां रिजल्ट का सीधा लिंक देदूंगी जस्क्रोल डाउन करना है और यह पीडियेफ मिल जाएगा आपको देखने को यहां पर टैप करना है और आपके सामने पीडियेफ कुल के आ जाएगा ऐसा कुछ पीडियेफ आएगा और 20 तारीक का है 20 सेपरेल का है आप यहां से डेट चेक कर सकते हैं यहां पर इन्होंने डाल दिया है आपका और यह देखें यहां पर दरोलंबर और 425 कंडिडेट वह क्वालिफाइड बोथ शोर्टेंड स् यहां पर आप देखिए इस टेबल के अकॉर्डिंग आप अपना रोलंबर चेक कर लीजिए यहां पर लगवक कितने का हुआ है 425 लोगों का यहां पर इन्होंने रिजल्ट डाल दिया है यह भाई देखिए 256 पोस्त थी यहां पर ठीक है यह देखो मैं आपको दिखा दे यहां पर्फोर्मेंस इन रिटन एग्जामिनेशन और बिंग क्वालिफाइड इन स्केल टेस्ट ऑफ पोस्त कोड 21 बटे अथारा 425 कंडिडेट यहां से वो हैव क्वालिफाइड जुनोंने क्वालिफाइड किया टाइप राइटिंग स्किल भी और यहां पर आज वेल ए शोर्ट एंड स्किल टेस्ट भी इन रिस्पैक्टिव कटेग्री एस पर देटेल्स गिवन बिलो और बिंग प्रोविजिनली शोट information furnished by the candidate in their application online application form अब यहां पर देखिए यहां पर 256 vacancies के उपर बात थी minimum normalized हुआ है marks for calling of e-dozier purpose only out of 200 marks पर यहां पर अगर यू आर की बात करें तो 91 पोस्ती जिसमें आपकी cutoff गई है 118.63 पे OBC की 101 पोस्ती 74.73 पे यहां पे cutoff है SC की देखो OBC से भी ज्यादा है 104.04 पे है ST की यहां पर 36.89 पे है PH की 81.7 और PH वह में 9 पोस्ती 103 पे है और यह non available यह भी और EX SM की देखिए 97.11 पे है और SP की यहां पर 82.3 पन पे है shortlisted candidate for the above mentioned post या post code are hereby informed to fill e-dozier and upload कर देने है सारे documents अपने जो degree certificate जो भी mark sheet वगारा ठीक है e-dozier module in OARS link in individual account in OARS module में shortlisting is being made on the basis of marks obtained in tier 1 examination objective type MCQ for 200 marks and being also qualified in skill test kindly note that e-dozier link will be activated to those candidates who are provisionally shortlisted सभी के लिए नहीं खुलेगा भी यह उन लोगों का खुलेगा जो यहां पर shortlisted हुए है all the candidate who have been shortlisted for falling in the consideration zone of selection must upload आपको करना है सारे और उसके बाद यह जो e-dozier link जो available रहेगा यह रहेगा आपका मैं दिखा देती हूं 28 मई से आपका 28 अपराल से आपका 12 मही तक रहेगा candidate upload कर सकते हैं अपना e-dozier should ensure कर सकते हैं यह शी fulfill the all eligibility criteria and qualification as per RRS and post as on date of the closing date रहेगी sorry sorry यह तो आपकी advertisement की date है 13 2018 तो आप देख सकते हैं यहां पर all candidate who have shortlisted uploading e-dozier must upload their all request applicable document in the said link in stipulated time 28 तारिक से शुरू हो जाएगा बारा तारिक तक आपको यहां पर डाल देना है और यह सारा है दाबाओ shortlisting of candidate calling of e-dozier for the post code of 21.88 will be subject to outcome of pending court cases if any the shortlisting of candidate calling e-dozier for the post of 21.88 is subject to outcome यह सब बेरक का आप एक बार पढ़ लिजेगा वाइल every care has been taken in preparing the list of shortlisted candidates डिट्रेप्लेस भी डिजर्व दराइट to rectify error and omission if any deduct at any later stage ठीक है आप यहां से चेक कर सकते हैं आपका यहां पर result कर दिया है declare और यह है 425 candidate तो guys यह था आज का notification मैं आपको officially result का link सिधा description में दे दूंगे कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है तो you can see your result और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please like कीजिएगा और चैनल को subscribe कीजिएगा and thank you for visiting the channel thank you for watching the video